क्या hydrocele की वजह से स्पर्म प्रोडक्शन एंड बच्चा पैदा करने की जो कैपेबिलिटी है, रिप्रोडक्शन, उस पर कोई फ़र्क पड़ता है? ये हम आज जानेंगे इस वीडियो में। तो hydrocele में होता क्या है, टेस्टिस के चारों तरफ जो सैक होती है ट्यूनिका वजाइनलिस, उसमें पानी भर जाता है, फ्लूइड फिल्ड सैक हो जाता है। अब इसके कारण काफ़ी सारे हो सकते हैं, चोट लगने के कारण हो सकता है, चोट किसी वजह से लग सकती है, इन्फेक्शन के कारण हो सकता है, और जो इन्फेंट होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं जस्ट पैदा हुए हैं, उसमें दूसरा कारण होता है। जो इंग्वाइनल कैनाल है अच्छे से क्लोज नहीं हुई तो उसका पानी आ जाता है। अब hydrocele में जानने वाली ये बात है कि ये टेस्टिस के बाहर रहता है, सैक में पानी रहता है। तो इसमें ये देखा गया है कि जो स्पर्म की क्वालिटी है ना तो वो नंबर में कम होती है और ना ही उसके मार्फोलॉजी में चेंज आता है। इसका मतलब ये है कि जो रिप्रोडक्शन है, जो बच्चा पैदा करने की कैपेबिलिटी है, जो कैपेसिटी है, वो hydrocele में वो प्रभावित नहीं होती। ये इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन अगर hydrocele के साथ कोई और प्रॉब्लम है, जैसे कि किसी को वेरिकोसील है, स्पर्मेटोसील है, या किसी को टेस्टिस के अंदर कोई ट्यूमर हो सकता है, उस केसेस में फिर स्पर्म की क्वालिटी अफेक्ट होती है। तो अगर आपने जांच कराई सोनोग्राफी की जिसमें सिर्फ hydrocele मिल रहा है और चोट के कारण hydrocele आपका डेवलप हुआ है, तो उस केसेस में आप इंतज़ार कर सकते हैं, साल, दो साल, तीन साल भी इंतज़ार कर सकते हैं। अगर hydrocele छोटा है, वो आपकी स्पर्म प्रोडक्शन कैपेसिटी एंड जो रिप्रोडक्शन है उस पर उसका ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता hydrocele का। बाकी बीमारियों का पड़ता है पर ये hydrocele का नहीं पड़ता। राइट, सो ये एक जानकारी है जो आप लोगों को चाहिए थी। Thank you so much for watching.